जम्मू कश्मीर में 370 और 35 ए हटने के बाद पहली बार यहाँ विधानसभा चुनाव हो रहे हैं। लोकसभा चुनाव के बाद सभी की दिलचस्पी इस बात पर है कि जम्मू कश्मीर की जनता अब कैसा मैंडेट देती है। कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपना ऐलान, अपना अलायंस भी ऐलान कर दिया है। इसके बाद पहली बार एक्सटेंसिव इंटरव्यू देने के लिए राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री, नेशनल कॉन्फ्रेंस के वाइस प्रेसिडेंट Omar Abdullah साहब ABP न्यूज़ पर हैं। सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपने टाइम दिया। I can see आप बहुत बिजी हैं। uh, मेरे साथ मेरे कुलीग आसिफ कुरैशी साहब भी हैं। उमर साहब, जैसे मैंने कहा कि आपने अलायंस कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस का अनाउंस कर दिया, सीटें भी आप डिक्लेयर करना बाकी हैं, बट इस दफा कितने कॉन्फिडेंट हैं Omar Abdullah?
इसमें अनाउंस करने की कोई बात ही नहीं थी, हम तो पहले ही इंडिया ब्लॉक के हिस्सेदार रहे हैं, तो हमने कोई नया अनाउंस नहीं किया है। सीट शेयरिंग की बातचीत अभी चल रही है और हम चाहते थे कि अभी तक इसको मुकम्मल किया जाए, लेकिन ज़्यादातर सीटों पे तो मंजूरी हो गई है। कुछ सीटें हैं जिन पे हम अड़े हुए हैं, कुछ सीटें हैं जिन पे कांग्रेस के हमारे दोस्त जो हैं वो अड़ गए हैं। अब कोशिश की जा रही है कि बातचीत करके हम इनका कोई ना कोई हल निकालें। आज का दिन हमारे पास है, कोशिश करते हैं। अभी भी इंटरव्यू शुरू करने से पहले कांग्रेस की लीडरशिप से मेरी फ़ोन पे बात हुई और हम चाह रहे हैं कि आज तक जो है इसको मुकम्मल किया जाए।
सर, ये बड़ी बात आप बता रहे हैं, इसलिए मैं पूछना चाहूंगा, क्या अलायंस भी खटाई में पड़ सकता है या कुछ सीटों की बात है?
नहीं, फिलहाल तो सीटों पे ही जो है अलायंस तोड़ने की बात ना हम कर रहे हैं ना कांग्रेस कर रही है। हम चाहते हैं कि मिलके इलेक्शन लड़ा जाए और अब चंद सीटों पे ये हो जाता है, ये हो जाता है। दस साल के बाद यहाँ इलेक्शन हो रहे हैं, सियासी जो नक्शा है वो बदल चुका है, कई नारी नई पार्टियां बीच में उभर के आई। पार्लिमानी इंतखाबात के बाद कुछ उनमें से जो नई पार्टियां हैं वो टूटना शुरू हो गईं। आज़ाद साहब की पार्टी तो अब कहीं नज़र ही नहीं आती। अल्ताफ़ बुखारी साहब की पार्टी भी रोज़ अगर आप देखें तो दो दो तीन तीन लोग वहाँ से निकल रहे हैं। इन हालात में इसका असर हमारी सीट शेयरिंग पे भी पड़ा है, क्योंकि अचानक जो लोग दूसरी पार्टियों में थे वो अब इस अलायंस के तरफ जो है देखना शुरू कर गए और इसका भी थोड़ा सा असर इस सीट शेयरिंग पे पड़ा है। अब बातचीत चल रही है, मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आज तक आज हम इसको मुकम्मल कर लेंगे।
सीट शेयरिंग का फॉर्मूला है या जो सीटों में जो खटास ही है, इनमें कौन सी सीटें हैं? क्या वो दक्षिण कश्मीर है, मध्य कश्मीर है या उत्तरी कश्मीर है? क्योंकि जो सुनने में आया है कि कांग्रेस पहली बार चाहती है कि वो श्रीनगर में भी उनको सीट शेयरिंग में हिस्सा मिले।
आप, आप इस चीज़ में मत जाइए कि आप क्या सुन रहे हैं, असलियत क्या है वो हम जानते हैं और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने इन सीट शेयरिंग का जो तरीका रहा है उसको मीडिया के ज़रिए नहीं किया है, न मैं आज वो शुरू करने जा रहा हूँ। जो हमारी बातचीत है वो हमारे दरमियान है और मैं यहाँ बैठ के सीटों का ना गिनूंगा ना उनके नाम लूंगा जहाँ पे या तो हम मंजूरी कर चुके हैं या जहाँ पे हम अभी फैसला करना हमारे लिए बाकी है।
सर, क्या आज आप इस पोजीशन में हैं, क्योंकि ये नई बात पता चली मुझे दिल्ली से आने के बाद, क्या आप इस पोजीशन में हैं कि जो हम जनरली सुन रहे हैं कि 50 सीटें तकरीबन आप, 40 सीटें तकरीबन कांग्रेस, ये वर्कआउट हो जाएगा, तकरीबन यही फॉर्मूला होगा?
मैं उस पर कुछ नहीं कहूँगा, फॉर्मूला आप हम पे छोड़ दीजिए, कौन कितनी सीटों पे लड़ेगा वो मैं यहाँ आपके साथ शेयर करने की पोजीशन में नहीं हूँ।
सर, ऐसा तो नहीं है कि कांग्रेस कुछ सीटों को, जैसे आपने कहा, अड़े हुए हैं, ये ऑब्स्टिनेट हो गए हैं जिसकी वजह से?
नहीं, तो हम भी कुछ सीटों पे अड़े हुए हैं ना, ये तो मेरे तरफ से कहना गलत होगा कि नहीं जी सिर्फ कांग्रेस ही अड़ी हुई है। आ, मैं इतना भी बेवकूफ़ नहीं हूँ कि मैं सारा इल्ज़ाम, सारा दोष जो है कांग्रेस पे डालूं। आ, कुछ सीटों पे हम भी अड़े हुए हैं और आ, अब करेंगे आहिस्ता आहिस्ता इसको हम ठीक कर लेंगे।
अगर
एक जब बिल्कुल ये कि जब कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल जी यहाँ पे आए थे तो एक मीटिंग शेड्यूल्ड थी जिसमें फारूक साहब और राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन की मीटिंग होने वाली, लेकिन वो मीटिंग नहीं हो पाई। क्या राहुल की जो विजिट थी, जो दूसरे दिन जो वो यहाँ पे आए, क्या वो आइस ब्रेकर थी या तब भी बातचीत हो रही थी? या
कौन, कौन सी मीटिंग होनी थी? मैं ये पहली बार सुन रहा हूं आपसे कि कोई मीटिंग होनी थी लेकिन वो नहीं हो पाई, ये कौन सी बात है? क्योंकि मैं नेशनल कॉन्फ्रेंस का नायब सदर हूँ, फारूक साहब को मैं अच्छी तरह से जानता हूँ, थोड़ी बहुत मेरी उनके साथ वाकफियत है। आ, ऐसी कोई मीटिंग खड़गे जी और राहुल और फारूक साहब के दरमियान तय नहीं की गई थी। आ, हमने सिर्फ उन्हें जब हमें मालूम चला, पता चला कि वो श्रीनगर आ रहे हैं यहाँ अपने साथियों से बातचीत करने के लिए, तो हमारा एक पुराना रिश्ता है कांग्रेस के साथ, इंडिया ब्लॉक के हम हिस्सेदार हैं, अलायंस मिलके हम ये इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। हमने उनसे गुजारिश की कि आएँ हमारे साथ एक चाय का कप पिएं और जम्मू कश्मीर की सियासी सूरत हाल पे हम बात करें, लेकिन फॉर्मल किसी तरह की ऐसी मीटिंग जिसकी आप बात कर रहे हैं, ऐसी कोई मीटिंग तय नहीं थी।
उमर साहब, before I move to the other दूसरे इश्यूज पर, क्या india alliance मिलकर लड़ेगा? क्योंकि अगर फॉल आउट हो गया तो इसका <clears throat> नुकसान नहीं होगा आप लोगों को, वोट्स डिवाइड हो जाएंगे।
आप अब हम पे छोड़िए ना। आप आ, हम आ, मैं जिस जिस तरह मैंने आपसे कहा, आ, हम आ, अपनी जगह मुतमईन हैं, कॉन्फिडेंट हैं कि हम आने वाले एक आध दिन में इसको हम कंप्लीट कर लेंगे।
सर, पीडीपी इसका हिस्सा क्यों नहीं है? आप लोग पहले गुपकार अलायंस में थे, ठीक है, लोकसभा में आप लोग साथ आ, नहीं थे, लेकिन मुझे याद है पिछली दफ़ा जब महबूबा मुफ्ती का मैंने इंटरव्यू किया था तो उन्होंने मुझसे कहा था कि मैं उम्मीद कर रही थी कि एक गार्जियन के तौर पे डॉक्टर farooq abdullah मुझसे बात करते तो चीज़ें सुलझ सकती थी। इस दफ़ा भी क्या कोई आउटरीच नहीं किया गया, उनको छोड़ देना? india alliance तो यही टूट गया ना सर।
नहीं, india alliance तो इससे पहले पार्लियामेंट में ही टूट गया था। वो तो india alliance के हिस्सेदार पार्लियामेंट के इलेक्शन के दौरान ही उन्होंने india alliance को छोड़ दिया। जब उन्होंने इंडिया ब्लॉक के खिलाफ यहाँ तीन उम्मीदवार खड़े किए। पार्लियामेंट इलेक्शन के बाद जितनी भी इंडिया ब्लॉक की मीटिंगें हुई उसमें पीडीपी की शमूलियत नहीं रही।
india alliance की बात हो रही है, आपका मैनिफेस्टो जब से जारी हुआ है बीजेपी की तरफ से और केंद्रीय गृह मंत्री की तरफ से, इस अलायंस को अनहोली अलायंस तक कहा गया है और कांग्रेस से भी पूछा जा रहा है और आपसे भी क्या विभाजनकारी ताकतें एक हो गई है, ये उनका कहना है। तो आपका क्या कहना है कि क्या मैनिफेस्टो में जो आप में पॉइंट्स हैं वही इलेक्शन का मुद्दा रहेंगे या फिर बीजेपी आप पे जो निशाना साध रही है उससे आपको कुछ नुकसान होगा?
हमें क्या नुकसान होगा बीजेपी के निशाने से? बीजेपी ने कब हमें निशाना नहीं बनाया। जहां तक अनहोली अलायंस की बात है, अनहोली अलायंस की पहली किताब तो बीजेपी ने यहां लिखी। पीडीपी के साथ अलायंस किसने किया? उस पीडीपी के साथ जिन्होंने यहां सेल्फ रूल की बात की थी, जिन्होंने बड़ी बड़ी और बातें की थी उस इलेक्शन के दौरान, उस पीडीपी के साथ इन लोगों ने अलायंस की। उनका जो एजेंडा फॉर गवर्नेंस तय हुआ था उसमें बड़ी बड़ी बातें थी। तो अनहोली अलायंस की बात बीजेपी का हमसे करे वो आ, वो मजाक की बात बन जाती है।
सर, पीडीपी के साथ अभी भी क्या कोई गुंजाइश है पोस्ट पोल?
आप क्यों पीडीपी के पीछे पड़े ना आप?
क्योंकि india alliance मैं तो लार्जर आपके
हाँ ठीक है, हम कांग्रेस से बात कर रहे हैं ना। आप आप क्यों आप, आपको पीडीपी का इतना शौक है, जाके उनसे बात करिए ना।
एक्चुअली सर, कांग्रेस लीडर गुलाम अहमद मीर का मैंने एक बयान देखा था हफ्ते भर पहले का, जिसमें वही ये काउंसिल कर रहे थे कि सब मिलकर लड़े तो बेहतर हो।
हाँ तो ठीक है, तो जाके उनसे बात करें। सबसे अब इंडिया ब्लॉक की सबसे बड़ी पार्टी कौन है? कांग्रेस है। जाए बात करें उनसे।
अच्छा सर, आपके मैनिफेस्टो में जो अभी आसिफ भाई ने जिक्र किया, आपके मैनिफेस्टो में आपने जो जिक्र किया है 370, 335A को वापस रेस्टोर करने के लिए आप काम करेंगे, इसको लेकर
आपको हमारे मैनिफेस्टो में और कुछ नहीं दिखा?
नहीं, आपके ओपोनेंट्स को नहीं दिख रहा, वो इस पे निशाना।
नहीं, आ, आपको भी नहीं दिख रहा है ना, अब आप लोगों को भी नहीं दिख रहा है। हमारे मैनिफेस्टो में हमने हर चीज पे बात की है, लेकिन आप लोगों को 370 और 35 ए के अलावा कुछ नहीं दिखता। वो हमारा एक सियासी वादा है यहाँ के लोगों के साथ, हम उस पर कायम हैं। लेकिन आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में थे नहीं, आसिफ थे जब हमने इसको रोल आउट किया। मैंने वाजिया तौर प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि हम लोगों को धोखे में नहीं रख रहे हैं। हम ये नहीं कह रहे हैं कि ये आने वाले इस पांच साल की हुकूमत में मुमकिन होगा, लेकिन हम लोगों को ये कह रहे हैं कि हम ये मुद्दा छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। हम इस इशू को जिंदा रखना चाहते हैं। आज, कल, परसों, कभी ना कभी हम इस उम्मीद में हैं कि मुल्क के हालात बदल जाएंगे और शायद हम इसमें कुछ हासिल कर सकेंगे।
आपके मैनिफेस्टो की ही बात है कि जो भी मुद्दे आपने उसमें उठाए हैं, क्या आपको लगता है कि एक यूटी के तहत आप वो सारे मुद्दे जो भी आपने वादे किए हैं पूरे कर पाएंगे? क्योंकि यूटी का स्टेटस आपको पता है, पूर्ण राज्य का दर्जा पहले मांगते कि पहले हो जाए, उसके बाद इलेक्शन होंगे। लेकिन क्या आपको लगता है कि वो वादे पूरे कर पाएंगे आप, अगर आप यूटी में भी सरकार बनाने में कामयाब होते हैं?
कई सारे ऐसे वादे हैं जो यूटी में भी हम पूरे कर पाएंगे, लेकिन हम इस चीज को तस्लीम करने के लिए तैयार ही नहीं है कि जम्मू कश्मीर यूटी ही रहेगा। अगर मरकज में बीजेपी की हुकूमत हमें मर्जी से स्टेटहुड देने के लिए तैयार नहीं होती, हम लड़ झगड़ के वापस लाएंगे। क्योंकि मैं अच्छी तरह से या, मुझे याद है, मैं सुप्रीम कोर्ट में उस वक्त खुद था जबकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सुप्रीम कोर्ट को कमिट किया है कि हम जम्मू कश्मीर की स्टेटहुड रिस्टोर करेंगे। ठीक है ना, अगर आप मर्जी से नहीं करते हो, हम सुप्रीम कोर्ट के सामने जाके इस, इस इशू को उठा के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को याद दिलवाएंगे कि सुप्रीम कोर्ट के सामने उनकी क्या कमिटमेंट है और वो हम हासिल करके रहेंगे।
जिन चुनावों की घोषणा हुई थी उस दिन आपने कहा था कि पार्टी की तरफ से आप पर बहुत दबाव बन रहा है कि आप चुनाव लड़े, तो ऐसी सूरत में क्या हो सकता है कि आप चुनाव लड़ें? और आप में और फारूक साहब में कौन चुनाव लड़ेगा कौन नहीं लड़ेगा, इस बाबत कोई फैसला हुआ है क्या?
अब फैसला हो जाएगा, आपको सुनाएंगे।
पार्टी की तरफ से दबाव तो है,
पार्टी के तरफ से दबाव कब नहीं होता ना।
तो क्या Omar Abdullah पार्टी के दबाव में आके चुनाव लड़ने का फैसला करें? क्योंकि आपने बार बार कहा है कि यूटी में आप चुनाव नहीं लड़ेंगे।
नहीं लड़ना चाहता था, अभी भी उस जगह कायम हूं, लेकिन दबाव है, इससे कौन इनकार कर सकता है। अब देखें, बात करेंगे।
सर, बीजेपी जो इस दफा डिलिमिटेशन के बाद गुंजाइश तलाश तलाश रही है सरकार बनाने के लिए, उसको आप कितना प्रबल चुनौती मानते हैं, चैलेंज मानते हैं, और आपको नेशनल कॉन्फ्रेंस की कैसी परफॉर्मेंस की उम्मीद है इस दफा?
अब डिलिमिटेशन के बाद पार्लियामेंट इलेक्शन में बीजेपी की वोट शेयर घटी। मंदिर और 370 और इन सब चीज़ों को लेने के बाद भी बीजेपी जो है उनका मार्जिन जम्मू और उधमपुर दोनों सीटों में उनका मार्जिन कम हुआ। ऐसे हालात में मैं बीजेपी को इतने स्ट्रांग पोजीशन में नहीं देखता हूं जितनी स्ट्रांग पोजीशन में बीजेपी शायद ये प्रोजेक्ट करने की कोशिश कर रही है या दिखाने की कोशिश कर रही है। हकीकत यह है कि बीजेपी अपनी मर्जी से ये इलेक्शन नहीं करा रही है।
उनका अगर मर, उनकी अगर मर्जी चलती तो शायद ही यहाँ इलेक्शन होते। वो पिछले पाँच छः साल से इलेक्शन से भाग रहे हैं। ये इलेक्शन उनके लिए मजबूरी बनी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का आदेश है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 30 सितंबर से पहले पहले यहाँ इलेक्शन मुकम्मल होने चाहिए। अगर सुप्रीम कोर्ट का ये हुक्म नहीं जारी हुआ होता शायद ही यहाँ इलेक्शन होते, क्योंकि बीजेपी को मालूम है कि जम्मू में उनकी हालत कुछ ठीक नहीं है।
सर, अगर मैं आपसे एक नंबर पूछूं, कोई आपको लगता है कि कांग्रेस नेशनल कॉन्फ्रेंस का अलायंस जो है वो कम से कम इतनी सीटें पाके सरकार तो बनाएगा?
अब नंबर फिर मजाक बन जाता है। हम अभी 400 पार भूले नहीं, 370 भूले नहीं। मैं नंबर नहीं दूंगा ना, मैं इतना ही कहूंगा कि हुकूमत हमारी होगी,
हुकूमत आपकी होगी, इसको लेके आप कौन?
हुकूमत हमारी होगी।
सर, Omar Abdullah, क्या are you also open to post poll alliances? Engineer Rashid की बात कर रहे थे, दूसरे पीडी
अब अभी हम प्री पोल जो है वो उसको सील कर रहे हैं, आप पोस्ट पोल पे अपनी गाड़ी लेके जा रहे हो। हमें तो प्री पोल की गाड़ी चलाने दीजिए ना। पोस्ट पोल, पोस्ट पोल की बात ही क्यों कर रहे हैं जब हम प्री पोल पे कर रहे हैं।
हुकूमत आपने कहा आपकी बनेगी, चीफ मिनिस्टर Omar Abdullah होंगे,
नतीजे निकलने दीजिए, फिर बात करेंगे।
ये जिम्मेदारी। हाँ जी, पूछें।
नतीजे तो बाद की बात है, लेकिन जो उम्मीदवारों को लेके एक असमंजस सा बना है, सीट शेयरिंग भी हो चुकी है कुछ सीटों को छोड़ के, उम्मीदवारों की लिस्ट कब आएगी ताकि ये फैसला साफ हो जाए कि कौन कौन मैदान में है। नेशनल कॉन्फ्रेंस भी इस पर देरी कर रही है, टाइम इतना बचा नहीं है पहले फेज के लिए।
अफसोस की बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने भी हमारा काम आसान नहीं किया। ये जानते हुए कि इस हफ्ते तीन छुट्टियां हैं, उन्होंने इलेक्शन का शेड्यूल ऐसा निकाला जिसमें कि तीन दिन अब पेपर फाइल नहीं किए जा सकते और इसके लिए कोई मतलब वाया मीडिया नहीं निकाला जा रहा है। आज का दिन जाया, कल का दिन जाया, परसों का दिन जाया। अब आप सात दिन देते हो मैंडेट फाइल करने के लिए जिसमें कि तीन दिन छुट्टियां होती हैं और आप हमसे कहते हो कि छुट्टी के दिन हम काम नहीं करेंगे। तो फिर या तो आप तीन दिन बढ़ाइए या फिर आप कम से कम जो आखिरी दिन है ट्यूसडे का, जिसपे तीन बजे की आप पाबंदी लगाते हो, कम से कम उस पाबंदी को तो आप बढ़ा दीजिए। आप तीन दिन छुट्टियां मना रहे हो और फिर वक्त इतना ही रखते हो इलेक्शन के लिए। अगर हमारे ऊपर ये तीन दिन की छुट्टी का बोझ नहीं होता, हमने शायद एक दिन पहले ही रिजल्ट जो अपना लिस्ट जो है जारी किया होता। अब क्योंकि हमें मालूम है कि इन तीन दिनों में हम अगर लिस्ट जारी करते भी हैं तो ना हम कागज ला सकते हैं, ना हम कोई एनओसी ला सकते हैं, ना हम बैंक अकाउंट खोल सकते हैं वो जीरो बैलेंस वाला जो हमें खोलना है। अब जो कुछ होगा ट्यूसडे को होगा। तो कुछ हद तक इलेक्शन कमीशन ने भी आपके लिए ये जो है ये दिन रखे हैं जिसपे कि कुछ करना हमारी कोई मजबूरी है नहीं। हम अगर चाहें तो मंडे को लिस्ट निकालेंगे और ट्यूसडे को फाइल करेंगे।
उमर साहब, मैनिफेस्टो पर मैं आपको वापस लाना चाहता हूँ। वो नेशनल कॉन्फ्रेंस जिसके बारे में आपने खुद कहा और हम भी जानते हैं, जिनके कई कार्यकर्ताओं, कई नेता टेररिज्म में शहीद हुए, निशाना बने, आपने फिर से अपने मैनिफेस्टो में पाकिस्तान से बात करने की बात की कि बात करनी चाहिए। एक ऐसा वक्त जब जम्मू में रिपीटेड टेरर अटैक्स हो रहे हैं, ऐसी कंट्री जो बार बार टेरर एक्सपोर्ट कर रही है और प्रेजेंट एस्टेब्लिशमेंट ने, प्रेजेंट गवर्नमेंट ने एक लाइन लिया हुआ है कि जब तक वो टेररिज्म पे कोई कार्रवाई नहीं करते उनसे बात नहीं करनी। ऐसे समय पर आपने ये बात पैरवी क्यों की?
क्योंकि हम इस उम्मीद में हैं कि कभी ना कभी तो ये सिलसिला रुक जाएगा ना टेरर का, और हम उसी चीज़ को लेके आगे बढ़ रहे हैं जो वाजपेयी साहब की यहाँ विरासत रही है कि हम दोस्त बदल सकते हैं, पड़ोसी बदल नहीं सकते। आप लाख कोशिश करें, आप पाकिस्तान को पड़ोसी के तौर पे बदल नहीं सकते। आप पाकिस्तान को यहाँ से उठा के यूक्रेन के मुल्क को यहाँ ला नहीं सकते ताकि आप उनके लीडरों को जो है गले लगें। पाकिस्तान था, है, रहेगा। कभी ना कभी तो आपको अपने पड़ोसी से बात करनी होगी, कभी ना कभी तो आपको अपने आसपास का माहौल बेहतर करना होगा। कितने मुल्कों से आप झगड़ा लोगे? आज मालदीव्स के साथ आपके ताल्लुकात ठीक नहीं हैं, आज बांग्लादेश में आपकी हालत खस्ता है, पाकिस्तान के साथ आपकी हालत ठीक नहीं है, नेपाल के साथ आपकी हालत ठीक नहीं है, श्रीलंका में कभी पता नहीं चलता, कभी अच्छा कभी बुरा, चीन का वहाँ अच्छा खासा असर है, भूटान में तो चीन की लगातार कोशिश है कि इंडिया का इन्फ्लुएंस कम हो जाए और चीन का इन्फ्लुएंस बढ़े। कभी ना कभी तो आपको अपना नेबरहुड ठीक करना होगा। उसमें हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान के साथ भी ताल्लुकात बेहतर होंगे। लेकिन हमने हमेशा ये कहा है कि पाकिस्तान के साथ बातचीत के लिए माहौल बनना होगा और माहौल बनाने में जिम्मेदारी पाकिस्तान की भी है।
आसिफ भाई, आप पूछना चाहते हैं आखिरी सवाल। सर, राम माधव जी को लगाया गया है बीजेपी की तरफ से, आपको लगता है कि आ, कुछ इम्पैक्ट बीजेपी इससे क्रिएट कर सकती है?
पुराने दोस्त हैं यहाँ, पीडीपी और बीजेपी अलायंस बनाने में सबसे ज़्यादा उनका ही रोल रहा। शायद बीजेपी दोबारा चाहेगी उस तरह की अलायंस और इसलिए राम माधव साहब को यहाँ भेजा हुआ है। देखें क्या कर
आपको लगता है कि बीजेपी पीडीपी एक बार फिर से साथ आने की कोशिश कर सकती
नहीं, वो अब उस वक्त हुआ, क्या पता फिर हो जाए।
है? पीडीपी ऐसा करेगी सर, आपको लगता है?
मैं क्या कह सकता हूँ, अब उस वक्त भी हमें मालूम नहीं था कि करेंगे या नहीं करेंगे। मैंने सिर्फ इतना कहा कि उस वक्त उस अलायंस को बनाने में उनका बड़ा योगदान रहा, आगे भी शायद योगदान रहेगा, क्या कौन कह सकता है।
आसिफ भाई,
बीजेपी की तरफ से बोला गया है कि कश्मीर घाटी में वो कम से कम 10-12 निर्दलीय उम्मीदवारों के साथ बातचीत कर रहे हैं, उनके सपोर्ट में है, उनके जरिए वो यहाँ पे अपनी इनिंग्स की शुरुआत करना चाहते हैं, क्योंकि घाटी में आज तक नहीं। तो कैसे आप इस चीज़ को देख, क्योंकि ये खुले तौर पर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष की तरफ से बोला गया है कि 10-12 निर्दलियों के संपर्क में है वो।
निर्दलीय क्यों? अगर बीजेपी अगर बीजेपी को इतना मतलब अपने बातों पे यकीन है, वो थकते नहीं है ये कहते हुए कि 370 को हटाने के बाद कश्मीर के लोग खुश हैं, वो मोदी साहब के इस फैसले को लेके बहुत मुतमैन है, उनकी जिंदगी में एक बेहतरी आई है, तो बीजेपी मैदान छोड़ के भाग क्यों जाती है? पार्लियामेंट इलेक्शन में भी तीन सीटों पे उन्होंने दूसरों की मदद की, मेरे खिलाफ सजाद लोन की मदद की, श्रीनगर में और रजौरी अनंतनाग की सीट पे अल्ताफ बुखारी साहब की सीट की मदद की। बीजेपी ने सजाद लोन की जमानत बचाई। अगर बीजेपी ने माइग्रेंट वोट सजाद लोन को नहीं दिलाए होते, मेरे खिलाफ उसकी जमानत जब्त की जब्त हो जाती। तो वो बार बार मैदान छोड़ के आजाद उम्मीदवार क्यों सामने लाते हैं? उनकी यहाँ पार्टी है, उनके लोग जो हैं पांच अगस्त को आपस में मिठाई बांटते हैं, उनको टिकट दे दीजिए, कमल की फूल के सिंबल पे इलेक्शन लड़िए, हम भी देखें कौन कहां खड़ा।
तो पहला हिंदू मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं स्टेट में।
पहले तो इलेक्शन लड़ो ना, फिर मुख्यमंत्री बनाने की बात करो। आप तो यहां इंडिपेंडेंट्स के पीछे छुपे हुए हो, इंडिपेंडेंट्स के पीछे क्यों छुपे हो? अपना सिंबल लाके, अब अगर हम जम्मू में अपना सिंबल लगा सकते हैं जहां आप कहते हो कि हमारा कोई मानने वाला नहीं है, आप बीजेपी को कश्मीर में अपना सिंबल लाना चाहिए।
सब आप बीजेपी को अपना चुनावी प्रतिनिधि मान रहे हैं या पीडीपी और अन्य पार्टियों को?
जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी में हमारे मुकाबले में उम्मीदवार का पलटा सबसे ज्यादा भारी होगा, मुकाबला हमारा उनके साथ होगा, अलग सीटों पे अलग अलग लोगों के साथ होगा ना। ये वन साइज फिट्स ऑल वाली बात नहीं है, कहीं पे बीजेपी कहीं पे कोई और।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए Omar Abdullah साहब। चुनाव का ऐलान हो चुका है, इस बीच Omar Abdullah साहब ने समय निकाला, बहुत से लोग मिलने के लिए आए हुए हैं, बहुत कॉन्फिडेंट है। उनका कहना है कि इस दफा कॉन्फिडेंट है कि हुकूमत नेशनल कॉन्फ्रेंस की बनेगी। नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑब्वियसली कांग्रेस के साथ अलायंस में। सीटों को लेकर के कुछ जरूर बातचीत में पेचीदगियां हैं, जिसको वो कॉन्फिडेंट है कि दो एक रोज में सुलझा लिया जाएगा।